नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। महाराष्ट्र की राजनीति में फिर कुछ उलट पुलट हो रहा है, मीटिंग्स के दौर चल रहे हैं। अघाड़ी सरकार के अंदर ये जो तीन अलग-अलग पार्टियां हैं, कौन किसके साथ है, कौन किसके पैर को खींच रहा है, कौन किसके खिलाफ साजिश रच रहा है, ये किसी को पता नहीं है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने साफ-साफ संकेत दे दिए हैं कि वो महाराष्ट्र के अंदर फ्रेश इलेक्शन चाहते हैं। न वो शिवसेना के साथ मिलकर हाथ मिलाने वाले हैं, ना ही वो एनसीपी के साथ मिलके सरकार चलाने वाले हैं। मतलब ये कि जो पिछले दो महीने से ये जो उठा पटक चल रही थी, आज वो सब के सब वो खत्म हो चुका है। और ये कैसे, इसी को आज खबरों की खबर में समझना जरूरी है। दो दिन पहले संजय राउत मिलने गए शरद पवार के पास। अब शरद पवार के पास वो मिलने के लिए तो चले गए। शरद पवार नाराज चल रहे थे Uddhav Thackeray से। खबरें आ रही थी कि वो बात तक नहीं करना चाह रहे, फोन उठाते तक नहीं है Uddhav Thackeray. वो किस वजह से? वो Anil Deshmukh की वजह से। अब Anil Deshmukh का भी इस पूरे फैसले में जो राजनीति में जो उलट पुलट हो रहा है उसका भी रोल है, और क्या रोल है मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन Anil Deshmukh के प्रकरण से, ये वसूली गैंग के प्रकरण से, ये तमाम शिवसेना के जो tired and retired encounter specialist थे, उनके बयानों और उनके द्वारा लगाए गए आरोप की वजह से एनसीपी और शिवसेना के बीच दरार आ गया था। और जिसके बाद ये Anil Deshmukh जैसे ही इस वसूली कांड में फंसे, मालूम चला कि रात के अंधेरे में शरद पवार अमित शाह से मिलने गुजरात पहुंच गए। अब जब वहां पे मुलाकातें होने लगी तो मालूम चला कि शिवसेना ने भी प्रधानमंत्री मोदी को अप्रोच किया। प्रधानमंत्री मोदी से one to one Uddhav Thackeray की मीटिंग होती है। मीटिंग के बाद यह कहा जाता है कि हमारे रिश्ते बहुत ही मधुर हैं। खबरें आ गई कि क्या शिवसेना के साथ मिलकर भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ने वाली है। जब अमित शाह से शरद पवार की मुलाकात हुई तो ऐसा लगने लग गया कि भाई कि कहीं एनसीपी के साथ कोई बातचीत तो नहीं हो रही है, सरकार गिरने वाली तो नहीं है। लेकिन कल शाम अचानक से यह खबर आई कि शरद पवार मिलने पहुंचे हैं Uddhav Thackeray से। अब Uddhav Thackeray से वो मिलने क्यों पहुंचे, क्या इसके पीछे कारण है, ये कई सारे सवालों का इसको कह सकते हैं बवंडर खड़ा कर रहा है कि आखिर क्या हुआ। क्या शरद पवार की नाराजगी खत्म हो गई? क्या शरद पवार और शिवसेना आपस में एक दूसरे से बातचीत कर रहे थे या कुछ अंदर खाने में कुछ और चल रहा था? हकीकत यह है कि शरद पवार भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर सरकार बनाना चाह रहे थे, क्योंकि वो Uddhav Thackeray से नाराज थे, लेकिन देवेंद्र फडणवीस ने अपना फुट डाउन कर दिया और साफ-साफ कहा कि अगर एनसीपी से अगर हम हाथ मिलाते हैं तो पार्टी को बहुत नुकसान पहुंच जाएगा। राजनीति में पेशेंस रखने की जरूरत है। ये जो तीन पार्टियां जो सरकार चला रही हैं वो इतनी भ्रष्टाचार में लिप्त है कि उस भ्रष्टाचार को मसले को उठाते ही भारतीय जनता पार्टी अकेले दम पे बिना किसी अलायंस के महाराष्ट्र में सरकार बनाने के लिए तैयार खड़ी है। तो ये मसला एनसीपी के साथ उसी वक्त खत्म हो गया। लेकिन अब बात चली कि जब जैसे ही मालूम चला कि शरद पवार और अमित शाह मिल रहे हैं तो शिवसेना के अंदर भी हड़कंप हुआ। शिवसेना को सबसे ज्यादा फेस लॉस उसको कह सकते हैं, उसका सामना करना पड़ रहा है कि कई सारे एमएलए कह रहे हैं कि हमारे वोटर तो भाग गए, जिस हिसाब से आपने Congress और एनसीपी के साथ मिलकर हाथ मिलाया है उससे शिव सैनिक नाराज हैं। बहुत सारे एमएलए ने तो जाकर के इस बात को कह दिया कि बीजेपी के साथ सरकार बना लीजिए। और ये सारी चिट्ठियां भी पब्लिक भी हुई, प्रताप सरनाईक की खबर तो सब जगह आई। अब ऐसा लग रहा था कि शिवसेना एक ट्रिक खेल रही है कि हमारे ऊपर एमएलएस का दबाव था, इसलिए हम भारतीय जनता पार्टी के साथ फिर से हाथ मिलाने के लिए मजबूर हुए हैं। लेकिन हुआ ये कि बातचीत तो हुई, लेकिन फिर देवेंद्र फडणवीस ने मना कर दिया। उन्होंने कहा कि शिवसेना को खत्म करने का इससे बेहतर मौका कहीं नहीं मिलेगा। ये जो हिंदूवादी जो समर्थक हैं, जो हिंदुत्व के विचार को मानते हैं, वो ये जो वोट बैंक है वो पूरी तरीके से शिवसेना से खिसक चुका है, इसलिए हमें इंतजार करना चाहिए। ये जो वेट है, जो विरोधाभास का इस अघाड़ी अलायंस के ऊपर, ये अपने आप क्रम्बल करने जा रहा है और ये सरकार ज्यादा दिन तक नहीं चलने वाली है। और इसलिए देवेंद्र फडणवीस ने ओबीसी रिजर्वेशन के ऊपर आंदोलन शुरू कर दिया। आज खबर आ रही है कि भारतीय जनता पार्टी ने अघाड़ी सरकार के ऊपर क्या लगाया, तो भ्रष्टाचार का आरोप। वही भ्रष्टाचार का आरोप जो देवेंद्र फडणवीस ने केंद्रीय नेताओं को यह कहा था कि भ्रष्टाचार के मुद्दे के ऊपर ही हम लोग जीत जाएंगे। ये सरकार इतनी नकारी है, कोरोना की वजह से इतनी बदनाम भी हो गई है, इतने लोगों की मौत हुई है, इससे बेहतर मौका हमें नहीं मिलेगा। तो हुआ ये कि भारतीय जनता पार्टी ने जैसे ही अपने स्टैंड को क्लियर किया कि Uddhav Thackeray जी आपके साथ हम सरकार नहीं बना सकते, एनसीपी को यह भी सिग्नल मिल गया कि शरद पवार जी अब हम आपके साथ हाथ नहीं मिला सकते, और इसलिए अचानक से आपने देखा कि कार्रवाई जो है Anil Deshmukh के ऊपर वो तेज हो गई। अब उनको यह भी मालूम है कि हमारे दो शिंदे और पलांडे, ये दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है जो इनके पीएस थे। अब इनकी बारी है गिरफ्तारी की और इसलिए ये भाग रहे हैं। अब पॉलिटिकल सर्कल के अंदर ये मैसेज क्लियर हो गया है कि बीजेपी अब न शिवसेना के साथ जाएगी, न एनसीपी के साथ जाएगी। बीजेपी महाराष्ट्र में एक चुनाव चाह रही है। अब एक और फैक्टर इसके अंदर है कांग्रेस पार्टी का। कांग्रेस पार्टी ये क्यों कह रही है कि हम अकेले लड़ना चाहते हैं? वो इसलिए क्योंकि शरद पवार एक अलग किस्म की राजनीति में जुटे हुए हैं, वो एक नेशनल ऑप्शंस क्रिएट कर रहे हैं। शरद पवार अलग-अलग नॉन कांग्रेस नॉन बीजेपी एक मोर्चा बनाने की फिराक में है, और वो भी किसके कहने पे? प्रशांत किशोर के कहने पे। अब जब ये खबर कांग्रेस के आला कमान को पहुंचती है तो इसका मतलब बिल्कुल साफ हो गया कि इन लोगों ने महाराष्ट्र की यूनिट को साफ-साफ कह दिया कि अपने आप को इससे अलग कर लो। मतलब ये कि शरद पवार राहुल गांधी को रिप्लेस करना चाहते हैं, जो मोदी के सामने 2024 में अगर कोई प्रधानमंत्री का चेहरा कांग्रेस पार्टी के लिए हो सकता है वो तो राहुल गांधी ही हो सकते हैं। और अगर कोई तीसरा शख्स इस रेस में शामिल होना चाहता है कांग्रेस को हटा के, तो इसका मतलब तो साफ है कि वो पहले राहुल गांधी को ही चुनौती दे रहा है, मोदी से तो बाद में ये लोग लड़ेंगे। तो ये इशारा कांग्रेस पार्टी को गया और इसके बाद से लगातार कांग्रेस पार्टी, अब देखिए बड़े लीडर्स के कोई बयान नहीं आ रहे हैं, सिर्फ पीसीसी चीफ का बयान आ रहा है कि हम अकेले लड़ेंगे, हम न शिवसेना के साथ जाएंगे न एनसीपी के साथ जाएंगे, हम सबसे बड़ी पार्टी हैं और हम ही यहाँ पे अकेले चुनाव लड़ करके अपना अपनी सरकार हम बनाएंगे। और ये बात इसलिए हो रही है कि जैसे जैसे ये शरद पवार नेशनल पॉलिटिक्स में अपना इंटरेस्ट दिखाएंगे, मालूम चलेगा कि कांग्रेस पार्टी अचानक से इस अघाड़ी सरकार के जो अलग-अलग जो पिलर्स हैं, अपना नीचे जो कुर्सी जो है वो लेकर के हट जाएंगे और ये सरकार गिर जाएगी। और ऐसे मौके के बाद जबकि ये क्लियर हो गया है कि भारतीय जनता पार्टी अब चुनावी मोड में वहां चली गई है, भ्रष्टाचार के आरोप अब लगने लग गए हैं। अब दो दिन के बाद से आप देखेंगे कि किस हिसाब से देवेंद्र फडणवीस फिर से महाराष्ट्र की राजनीति में वो एक्टिव हो जाएंगे। अब एक और बड़ा सवाल है जिससे ये पूरे संकेत मिल रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी को भ्रष्टाचार एक बड़ा मुद्दा बनाना है, इसलिए ईडी की एक्टिविटी तेज हो गई है। एक पूर्व गृह मंत्री का जेल में जाना, उसे गिरफ्तार करना एक बड़ी घटना होती है राजनीति में, और उनसे बहुत सारे सवाल जवाब किए जाएंगे और भ्रष्टाचार को साबित करना ये भारतीय जनता पार्टी की जिम्मेदारी होगी। और इसीलिए ये सारे चीजों से कैसे बचा जाए, क्योंकि ये जो अलायंस है उसमें तो कांग्रेस ने अपने आप को कह दिया कि हम नहीं हैं तुम्हारे साथ, तो मरता क्या ना करता, तो शरद पवार को पैदल वहां जाना पड़ता है Uddhav Thackeray के सामने, उनसे बातचीत होती है, मीटिंग होती है और ये फिर से उसी तरह की बातें करते हैं कि भाई हम लोग साथ साथ हैं। वो साथ साथ इसलिए हैं क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने दोनों को मना कर दिया है। अब मसला Anil Deshmukh का है, जो मेन, जिससे ये सारी खबरें जो है इस समझ में आ रही है कि ED ने अचानक से गियर दबा दिया है। Anil Deshmukh पहले समन के बाद वो कोर्ट चले गए कि भाई हमें कोई कागजात नहीं मिला है, मुझे जवाब देने के लिए कुछ वक्त चाहिए। दूसरा समन भेजा गया तो फिर ये कोर्ट पहुंच गए, कहने लगे कि भाई मैं बहत्तर साल का आदमी हूं, बहुत सारी बीमारियां हैं, हमें आप लिस्ट दे दें क्या क्या कागजात चाहिए। अभी थर्ड समन नहीं गया है, लेकिन जो ED ने काम किया है उससे न सिर्फ मुसीबत में फंसते नजर आ रहे हैं Anil Deshmukh, बल्कि ये सारे कागजातों से ही अघाड़ी सरकार के सारे गुनाह, सारा पाप, सारा भ्रष्टाचार का खुलासा हो जाएगा। जो खबर आ रही है, खबर में ये कहा गया है कि ED ने Anil Deshmukh से पिछले पांच साल का इनकम डिटेल्स मांगा है, पूरी संपत्तियों की जानकारी भी मांगी है। पर्सनल सेक्रेटरी और पीए संजीव पलांडे और कुंदन शिंदे के आर्थिक व्यवहार की जानकारियां भी मांगी है। साई शिक्षण संस्थान से उनका क्या वास्ता है उसकी भी डिटेल्स मांगी है। साथ ही साथ और भी तमाम जो कंपनियां, जो शेल कंपनियां हैं, ये सब उनसे दस्तावेज नहीं मांगा जा रहा, पोथी मांगी जा रही है। क्या वह लेकर के आइए आप, और जितने कागजें जाएंगी उतना ज्यादा मसाला ED को मिलेगा। इनकी गिरफ्तारी बिल्कुल ही ऐसा लग रहा है अब टाली नहीं जा सकती है। और इसीलिए जैसे ही Anil Deshmukh गिरफ्तार होंगे, भ्रष्टाचार का आरोप लगेगा, भ्रष्टाचार का आरोप लगेगा तो वो वहां बवाल मचेगा और कांग्रेस पार्टी मौका देखते ही इस सरकार को गिराने में एक सेकंड नहीं लगाएगी, क्योंकि कांग्रेस पार्टी के जो लीडर्स हैं वो पहले से इस बात को कह रहे हैं कि ये जो अघाड़ी सरकार बनाई गई है उसमें हमारा तो कोई रोल ही नहीं है। ये Uddhav Thackeray और शरद पवार मिलकर अपनी खिचड़ी पका रहे हैं और हम लोग उनके हिसाब से जो सबसे बड़ी पार्टी है महाराष्ट्र के अंदर, उनके कोई पूछने वाला तक नहीं है। तो ये कांग्रेस पार्टी के स्ट्रेटजी की वजह से, राहुल गांधी की नीति की वजह से और भारतीय जनता पार्टी के एक्शन की वजह से ये सरकार गिरेगी। और ऐसा लग रहा है कि उत्तर प्रदेश, पंजाब, मणिपुर, जहां जहां ये जो चुनाव होने वाले हैं उसके साथ महाराष्ट्र में भी असेंबली के चुनाव फिर से होने वाले हैं। हमारी नज़र महाराष्ट्र की राजनीति पे बनी हुई है। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।